Hey guys, Tarun here. तो थर्टी थाउजेंड रुपीज़ की price category में अगर आप एक विंडोज़ laptop देख रहे हो तो यूजुअली जो आपका मेजर वर्क होता है वो या तो आप एक स्टूडेंट के लिए देखते हो, या आप अपने बच्चों के लिए देख रहे होते हो, या आप खाली जो है एक सेकेंडरी laptop देख रहे होते हो जिससे आपके general purpose day to day task complete हो सके। तो इसी एस्पेक्ट को ध्यान में रखते हुए मैं कुछ ऐसे laptop आज आपको रिकमेंड करने वाला हूँ जो मेरे हिसाब से बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस आपको देने वाले हैं इस price category में। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं आज का video. तो आज हम लोग दो laptop देखने वाले हैं इस price category में। पहला laptop जो है वो एकदम थर्टी थाउजेंड की price category को जस्टिफाई करता है, वो मतलब एकदम तीस हज़ार के बजट से ऊपर नहीं जाने वाला है, वो है लेनोवो का laptop. और दूसरा laptop जो है वो जो है वो थोड़ा सा आपके लिए जो है एक्सपेंसिव होगा, मतलब दो तीन हज़ार रुपये अगर आप अपना बजट बढ़ा लो तो आपको बेहतरीन परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी, और वो है ये एसर का laptop, जैसा आप अभी स्क्रीन पर देख सकते हो। तो इस video में मैं आपको बताने वाला हूँ कि इन दोनों में से कौन सा laptop आपके लिए बेहतर पड़ेगा और क्या जो है थर्टी थ्री थाउजेंड का ये एसर वाला laptop अपने प्राइस को जस्टिफाई करता है कि नहीं करता है। तो चलिए हम लोग सबसे पहले देखते हैं लेनोवो वाले laptop को। ये जो है लेनोवो का IdeaPad Slim 1 laptop है जो कि इंटेल के सेलेरॉन बेस्ड प्रोसेसर के साथ आता है। इसमें जो है N four zero two zero U Intel का सेलेरॉन प्रोसेसर लगा हुआ है। जहाँ तक इसमें रैम की बात करें तो इसमें आपको चार जी बी की रैम और two hundred fifty six G B की एस एस डी देखने को मिलती है। ये laptop जो है बहुत ही लाइट वेट laptop है, ये वन पॉइंट टू किलोग्राम्स का आता है सिर्फ। और इसका सबसे यूनिक फीचर जो मुझे लगता है वो इसका साइज है। ये 11.6 इंच की स्क्रीन के साथ आता है, मतलब ये बहुत ही light weight and compact laptop है। तो अगर आपका जो मेन प्रेफरेंस अगर आप अपने बच्चों के लिए देख रहे हो तो उनके लिए स्क्रीन साइज और ये जो एर्गोनॉमिक्स है laptop के ये बहुत ही यूजफुल है, क्योंकि छोटे laptop उनके लिए हैंडल करना बहुत ईजी है। अगर उनको कहीं लेके जाना है तो उनके लिए बहुत यूजफुल होने वाला है। और परफॉर्मेंस वाइज ये laptop एक डिसेंट परफॉर्मेंस देता है इस price category में। और अगर आपका बजट एकदम नहीं बढ़ सकता है तो मैं ये laptop जरूर से आपको रिकमेंड करूँगा। Intel Celeron जो है ये एक डिसेंट परफॉर्मिंग प्रोसेसर है, इसमें आप बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस तो नहीं कर सकते हो। ये एक 1.1 गीगाहर्ट्ज़ की बेसिक क्लॉक स्पीड पर चलने वाला प्रोसेसर है। जो इसकी स्क्रीन है ये आपको 250 निट्स की ब्राइटनेस वाली स्क्रीन मिल जाएगी, जो कि एक एच डी रेडी स्क्रीन है। ये laptop जो है आपको जो विंडोज़ 10 के साथ मिल जाएगा, जिसको आप विंडोज़ 11 में अपग्रेड भी कर सकते हो, और इसमें आपको एम एस ऑफिस भी देखने को मिल जाएगा। तो ये लेनोवो वाला laptop मेरे हिसाब से बहुत ही डिसेंट चॉइस है अगर आप एक स्टूडेंट हो या आप अपने बच्चों को देने वाले हो, क्योंकि इसका जो कॉम्पैक्ट साइज है ये आपको कैरी करने में बहुत ईजी पड़ने वाला है। और अगर आपको किसी कमरे में इसको कहीं पे भी लेके बैठना है तो उसमें आपको यूज़ करने का जो कंफर्ट लेवल है वो भी बहुत अच्छा रहने वाला है। और परफॉर्मेंस में जहाँ तक मैं कहूँगा अपने प्राइस को ये जस्टिफाई करता है। लेकिन अब हम लोग चलते हैं अपने अगले laptop की तरफ, और वो जो है थ्री थाउजेंड रुपीज़ लगा करके आपको क्या स्पेक्स में बम्प देने वाला, आइए वो देखते हैं। तो अगला laptop जो है वो है एसर का एस्पायर 3। ये laptop जो है Ryzen 3 3250U based processor के साथ आता है।
अब ये Ryzen 3 3250U जो है ऑलमोस्ट जो है डबल परफॉर्मेंस आपको देने वाला है compare to Intel Celeron base. तो यहाँ पे जो परफॉर्मेंस आपको बेनिफिट देखता है वो बहुत ह्यूमंगस बेनिफिट है, मतलब एकदम डबल परफॉर्मेंस आपको देखने को मिलने वाली है। जैसा आप अभी स्क्रीन पे देख सकते हो, मैंने दोनों के जो है कुछ बेंचमार्क लिस्ट कर दिए हैं, तो आप देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा ह्यूज डिफरेंस है गीक बेंच में और सारे बेंचमार्क्स में। और अगर उसका आई जी पी यू स्कोर भी चेक करें तो बहुत बढ़िया आपको परफॉर्मेंस देखने को मिलता है। ये Ryzen 3 3250U Intel के आई थ्री के टेन जनरेशन के ऑलमोस्ट इक्विवेलेंट प्रोसेसर है। तो जहाँ तक परफॉर्मेंस की बात करें तो ये laptop जो है परफॉर्मेंस में बहुत ह्यूज जो एडवांटेज देता है हमें लेनोवो की तरफ। और हम इसके बाकी स्पेक्स की तरफ देखें तो इसमें जो है आपको 15.6 इंच की फुल एच डी स्क्रीन देखने को मिल जाएगी और इसमें आपको चार जी बी की RAM with two hundred fifty six G B की एस एस डी भी देखने को मिल जाएगी। इसके बाकी सारे जो स्पेक्स का कंपैरिजन है मैंने अभी स्क्रीन पर लिस्ट कर दिया, तो आप देख सकते हो। अर्गोनॉमिक्स की बात करें तो लेनोवो वाला जो laptop है वो 1.2 किलोग्राम्स का है और उसका जो स्क्रीन साइज है वो 11.6 इंच है। और एसर वाला जो laptop है ये 15.6 इंच बेस्ड आता है और इसका जो वेट है 1.9 केजी है। तो यहाँ पे जो है एक इसमें मैं बोलूँगा कि अगर आपके लिए अर्गोनॉमिक्स या आपके लिए कैरी करना या उसको लेके जाना या उसका कंफर्ट लेवल आपके लिए इंपॉर्टेंट है तो लेनोवो वाले से कंफर्ट लेवल इसका ज़्यादा आपको देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन अगर आप एक डिसेंट परफॉर्मिंग laptop चाहते हो, मतलब आप चाहते हो कि आप उसमें थोड़ा बहुत कैजुअल गेमिंग भी कर सको, थोड़े हैवी टास्क कर सको और आपको जो परफॉर्मेंस है मतलब आपके ऐप्स फटाफट खुलें, मल्टीटास्किंग अच्छी हो, तो आपको एसर वाला बहुत बेहतरीन परफॉर्मेंस आपको देने वाला है। परफॉर्मेंस के मामले में Ryzen 3 3250U जो एक बहुत ही डिसेंट प्रोसेसर है और वो Intel Celeron से बहुत ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस आपको देगा। मेरे हिसाब से अगर आप थोड़ा सा अपना बजट इंक्रीज कर सकते हो तो आप एसर वाले laptop की तरफ जाओ, क्योंकि ये जो laptop है आपको बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस बेनिफिट देता है just at the meagre increase of budget of three thousand rupees. और अगर आप तीस हज़ार रुपये से ऊपर स्पेंड नहीं करना चाहते हो, आपका बजट एकदम टाइट है और आपके लिए जो है कंफर्ट लेवल ज़्यादा मैटर करता है, आपको छोटा laptop चाहिए, तो उसमें जो लेनोवो वाला ज़्यादा बेटर पड़ेगा आपके लिए। तो फ्रेंड्स इसी के साथ मैं ये वीडियो यहीं एंड करना चाहूँगा। होप करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो जरूर से लाइक कर दें, शेयर कर दें और सब्सक्राइब कर दें मेरे चैनल को। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। Good bye.